Welcome back my channel educational Rk point. तो चलिए, कल रात को ही मैंने टेस्ट का पीडीएफ दिया था। I hope कि आप लोगों ने सबने किया है, दिखा है मुझे, क्योंकि व्हाट्सएप पे अब याद रखिएगा, अगर आप लोग ग्रुप में जुड़े हैं तो मैं एक एक का कॉपी चेक करूंगी। अब ऐसा नहीं है कि आप जो है सो एकदम आज नहीं करेंगे कल नहीं करेंगे, ऐसी वाली बहाना नहीं चलने वाली है। तो ये gk की है, gk की जो क्लास जो आप आंसर मैच कर लीजिए कितने आपके सही हुए और यहाँ पे आंसर दीजिए कि कितने आप कर पा रहे हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपसे छोटू सा रिक्वेस्ट, चैनल बनाए हो तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, घंटी वाले छोटे से बेल आइकन क्लिक करिए, पुराने हैं तो बस लाइक एंड शेयर कर दीजिए। ग्रुप में जुड़ने के नियम बता देती हूँ, 9693414894 ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, यही हमारा Gogle pay, Phone pay, Paytm, ये हमारा नंबर है Paytm. आप इस पर 200 पेमेंट करते हैं क्योंकि नेक्स्ट मंथ से ये 250 हो जाएगी, तो 200 आप पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट के बाद आप पेमेंट कर कर बस मुझे सिंपली Screenshot सेंड कर दीजिएगा, आपको शाम 5 बजे के बाद आपको ऐड कर दिया जाएगा ग्रुप में। मिलेंगे क्या क्या, तो आपको पीडीएफ मिलेंगे, इंपॉर्टेंट प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मिलेंगे, प्रीवियस जितने 2019 से जो भी हुए हैं पेपर्स, जो सीईटी हो रहा है वो ब्लैक बुक मिलेगा, 5000 gk की मोस्ट इंपॉर्टेंट पीडीएफ मिलेगा। और ये वन टाइम पेमेंट है, इसके बाद आपको कुछ भी पेमेंट नहीं करना है। आपका यहाँ पे मॉक स्टार्ट होगा जहाँ पे आपको डेली मॉक देना है। तो पढ़ने वाले स्टूडेंट ही जुड़े, जो नहीं पढ़ना चाहते हैं बिल्कुल ना जुड़े, क्योंकि आपके लिए कोई जगह नहीं है। मेरी बात कड़वी लग रही हो लेकिन यही बात सच्चाई है। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। जीवन का भौतिक आधार क्या है बताइए। देखिए, एक बार गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा ना तो मात्र 25,000 में आपका बीएड हो जाएगा, नहीं तो 1 लाख, या मान लीजिए कि आपको अच्छे कॉलेज अच्छे कॉलेज चाहिए, प्राइवेट में भी बहुत अच्छे अच्छे कॉलेज होते हैं जो प्लेसमेंट वगैरह भी प्रोवाइड करते हैं, तो एक अच्छे कॉलेज से बीएड करना भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अगर पैसे भी लग रहे हैं और कॉलेज अच्छे मिल रहे हैं, क्योंकि आपको क्या लग रहा है कि 70 नंबर लाकर 60 नंबर लाकर अच्छे कॉलेज मिल जाएंगे, बिल्कुल नहीं मिलेंगे जब तक आप 80 प्लस नहीं लाओगे। जीवन का भौतिक आधार बताइए। तो जीवन का भौतिक आधार होता है जीव द्रव्य। क्या होता है? तो जीव द्रव्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, कोशिका का ऊर्जा गृह किसे कहा जाता है? फटाफट आंसर दीजिए। तो माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। यानी कि अगर आपसे पूछा जाएगा कि सेल्स का जो आपका ऊर्जा गृह होता है तो उसे किसे कहा जाता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। कोशिका में प्रोटीन का निर्माण का सक्रिय स्थल क्या है? आज शाम लाइव में 7 बजे जरूर जुड़े, इंग्लिश की क्लास होगी आज। तो राइबोसोम को कहा जाता है। कोशिका में प्रोटीन का निर्माण का सक्रिय स्थल क्या है? तो राइबोसोम है। निम्नलिखित में से कौन सा कोशिका सिर्फ कोशिकांग में पाया जाता है? सिर्फ पादप कोशिका में पाया जाता है, बताइए। तो ये सभी कोशिका भित्ति, रिक्तिका, लवक, ये सभी पाए जाते हैं। कोशिका की आत्महत्या की थैली किसे कहते हैं?
तो लाइसोसोम को कहते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि सुसाइड सेल किसे कहते हैं, this is the most important question of this PDF. तो ये है आत्महत्या की थैली, लाइसोसोम को कहा जाता है। किसी कोशिका में 80% से अधिक पाए जाने वाला पादप पदार्थ कौन सा है, बताइए। तो जल है। कौन है? तो जल है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। निम्नलिखित में से किसे कोशिका का यातायात प्रबंधक कहा जाता है? तो गोल्जी बॉडी को कहा जाता है। किसे कोशिका का यातायात प्रबंधक कहा जाता है? तो गोल्जी बॉडी को कहा जाता है। जीन द्रव्य का, जीन शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? आप लोग telegram group पर जरूर जुड़े, वहां पर भी आप लोग कर सकते हैं। तो telegram group को जरूर follow करें, Educational rkpoint के नाम से ही telegram group है हमारा, पीडीएफ आपको वहीं पे मिलेगी। तो आंसर क्या है? जोहान को। जीन शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था जोहान ने। नेक्स्ट चलते हैं, अनुवांशिक उत्परिवर्तन क्या होता है, बताइए। 9 नंबर। तो क्रोमोसोम होता है। क्या होता है? तो क्रोमोसोम होता है। नेक्स्ट चलते हैं, समसूत्री विभाजन के फलस्वरूप कितनी संतति कोशिका का निर्माण होता है? समसूत्री विभाजन समझते हैं, चलिए बताएंगे। तो 2 का होता है। ग्रेगर मेंडल, आपने ये बहुत सा, बहुत अच्छे से, क्योंकि मटर के लिए बहुत ज्यादा फेमस है। ग्रेगर मेंडल ने, मेंडल ने किसके प्रतिपादन के लिए प्रसिद्ध है, बताइए। तो अनुवांशिकता के नियम के लिए यह क्या है, प्रसिद्ध है। तो आपके 11 में से कितने मार्क्स आए नीचे कमेंट में जरूर करें, और अपना जो आपने रात में टेस्ट दिया था तो एक बार आंसर जरूर मैच कर ले। तो मिलते हैं शाम 7 बजे सेवन पी एम में लाइव क्लास में। आज होगी इंग्लिश की, इंग्लिश में कौन से टॉपिक होगी वो भी जान लीजिए। तो इंग्लिश में टॉपिक होगी आपकी, जैसे कि फोबिया पूछा जाता है, फिर आपको कुछ कुछ सिद्धांत पूछे जाते हैं जो एग्जामिनेशन में आपके पार्ट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, उसी क्लास होगी। अभी के लिए बाय, बस इतना ही, धन्यवाद। आज के लिए आपका दिन मंगलमय हो और पढ़ाई कीजिए, मन से कीजिए ताकि आप बाकी से आगे निकले।